दोस्तों हांगकांग वर्सेस यूएई मैच को मैं कवर करूंगा, इनसे पहले मैं बता दूं कि इस सीरीज में जीएल क्यों खेलना चाहिए। दो टीम मैं जो प्रोवाइड किया था, यूएई का टीम जब खेला था, कल या परसों खेला था शायद, जो भी होगा, यहाँ पर देख सकते हैं ये रैंक सारे लोग का आया था, ये मेरा नहीं। यहाँ पर देख सकते जो सेम टीम दिया, यहाँ पर चौवन रैंक आया। और जो मैं आईडीओ के जरिए बताया था कि कैप्टन वाइस रिवर्स कर लो, और भी कमाल के रैंक आया था, वो भी मैं दिखाऊंगा। देखो ये सब दिखाने से क्या होता है मैं बताता हूँ। एक अंदर ये विश्वास जग जाता है कि देखो यहाँ पर चौवन रैंक आया था, इनके अलावे पैंतीस रैंक चवालीस रुपये वाले में सेम टीम जो मैंने दिया था, इनके अलावा जो मैं रिवर्स करने के लिए बोला और भी बेहतर रैंक आया। तो विश्वास इसलिए होता है कि लगता है कि जीएल विन हो सकता है। छियालीस रैंक सेम टीम से, इनके अलावे बड़े वाले पे देख सकते तीन सौ साठ, जहाँ पर तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, नौ सौ इस तरह करके लोगों ने विन किया था। तो दोस्तों सेम देख सकते हो, तो थोड़ा सा आपको मेहनत करना है, ऐसे मुकाबले पे जीएल आने के काफ़ी बढ़िया चांस रहते हैं। और मैं तो आधा से अधिक काम कर ही देता हूँ, बस सेम जो मैं बताया वो किया गया। यहाँ पर थोड़ी सी की वजह से जीएल मिस हो गई बाकी लोगों का, तो थोड़ा सा बुरा लगा, लेकिन बुरा क्या, मेहनत करो जीएल विन होगा, बाकी लोग भी विन कर रहे हैं और हमारा हमेशा से फोकस भी रहता है। वैसे आज टी टेन भी देखा जाए तो ठीक ठाक ही गया, वैसे यह सीरीज काफ़ी ज़्यादा रिस्की है, संभल कर खेलना टी टेन। तो दोस्तों हम जीएल कॉम्बिनेशन बताएंगे एक बेहतर तरीका से, लेकिन सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये जो है ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है, क्लिक करते ही आप टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो पे मैं बताता हूँ, ये है डिस्क्रिप्शन, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, बहुत सारे लोग जीएल विन कर रहे हैं और मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया भी है। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग देखेंगे हांगकांग के नाइट मैच देखा जाए तो यहाँ पर मैंने कैप्टन वाइस के लिए तीन ही प्लेयर आपको मैंने बताया था, एक एजाज खान, ई खान और वाई मुर्तजा। तीनों ने काफ़ी कमाल का प्रदर्शन किया, अच्छा खासा पॉइंट दिया। एम गजनफर की बात के एक बढ़िया स्पिन गेंदबाज है। इनके अलावा के शाह पार्ट टाइम गेंदबाज है। एच अरशद को यहाँ पर देखो, इनसे पहले वाले मुकाबले में चार ओवर दिया था, यहाँ पर एक ही ओवर दिया, क्योंकि ये शुक्ला से यहाँ पर दो ओवर कराया गया और एक ओवर यहाँ पर पार्ट टाइम गेंदबाज यहाँ पर के शाह ने कर दिया था, तो इस वजह से, नहीं तो एच शाह एच अरशद ज़्यादा ओवर भी कर सकता है। बल्लेबाजी देखोगे तो यहाँ पर वाई मुर्तजा ने ताबड़तोड़ खेले, तो यहाँ पर निजात निजाकत खान ने भी अच्छा खेला। तीसरे नंबर पर बी हयात ने भी अच्छा खेला। किंचित शाह को तो खेलने का मौका ही नहीं मिला तो क्या खेलेगा, ये भी बेहतर खेल सकता है। तो यानी कि हांगकांग की टीम जो है कुवैत के सामने फुल्ली बेस्ट प्रदर्शन किया गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी से भी। क्या यूएई के खिलाफ भी ये बेहतर कर पाएंगे? मुश्किल है भैया, थोड़ा मुश्किल है। तो दोस्तों चलिए यूएई के बारे में बोले, एम वसीम की बात किया, कमाल के फॉर्म में चले, फर्स्ट वीडियो में भी मैंने बताया था जब इनका एक भी मुकाबला इस सीरीज में नहीं हुआ था, और यहाँ पर दो मैच खेले गए, दोनों में इन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया। सी सूरी का रिकॉर्ड देखो काफ़ी ख़राब था, इनसे पहले वाले मुकाबले में इन्होंने सतासी या नब्बे रन की पारी खेला, काफ़ी बढ़िया। फिर भी मैंने कहा था वीडियो पे कि इनका फॉर्म खराब है, इस मैच में इन्होंने जीरो पे गया। हालांकि हांगकांग के खिलाफ बेहतर खेल सकता है, लेकिन आप पिक कर लेना, कैप्टन वास थोड़ा सोच समझ के देना। भी अरविंद अच्छा प्लेयर है, लेकिन अब उस तरह के लय में दिखाई नहीं देते, थोड़ा सा हार्ड हिटिंग करने का प्रयास करते हैं। सीपी रिजवान क्यों महत्वपूर्ण है, अगर ये शुरुआती विकेटें गिरेंगे तो ये लकड़ा पार्ट टाइम गेंदबाजी करेगा, साथ में ये बल्लेबाजी अच्छा खासा कर लेते हैं, एक डोमेस्टिक प्लेयर है। यूएई का जो अंडर 19 होता था उसमें इन्होंने काफ़ी बेस्ट प्रदर्शन किया, वहाँ से ये उभरा है। बी हामिद की बात करें, देखो बल्लेबाजी ये काफ़ी धीमा करता है, टेकिंग नहीं खेल पाता है, रुक कर खेलते हैं लेकिन ठीक ठाक खेलते हैं, और एक स्पिन गेंदबाजी करते हैं तो कैप्टन भास के लिए बेस्ट ऑप्शन हो जाएंगे। जेर फारिद जीएल के लिए बेहतर है। सुल्तान अहमद एक गजब का प्लेयर है, इनका सिलेक्शन काफ़ी कम देखोगे, लास्ट मैच भी हम लोगों ने पिक किया था और एक विकेट ले गए, काफ़ी अच्छा भी विनिंग हुआ था। तो सुल्तान अहमद एक बढ़िया प्लेयर है, इस पर थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, जीएल के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। अगर यदि यूएई बड़ा स्कोर खड़ा कर देता है तो यहाँ पर सुल्तान अहमद को मिल सकता है ज़्यादा से ज़्यादा विकेटें। सबीर अली काफ़ी बढ़िया इन्होंने गेंदबाजी किया, ज़्यादा बढ़िया तो नहीं कर सकते, पिटाई पड़ी, एक विकेट जरूर ले गए। जुनैद सिद्दीकी लास्ट में दो विकेटें ले गए थे, हैट्रिक पे थे, इनसे पहले एक विकेट लिए थे, तो जुनैद सिद्दीकी काफ़ी बढ़िया अनुभवी है। बी हामिद तीन ओवर में तीस रन दिए, थोड़ी सी मार पड़ी, हालांकि एक विकेट ले गए। जेट फारिद को भी यहाँ पर एक विकेट मिला और तीन ओवर की इन्होंने गेंदबाजी की, तो थोड़ी सी इनकी गेंदबाजी ऑप्शन जो है ना, एक ज़्यादा गेंदबाज यहाँ पर है। इनके अलावा के मियप्पन की बात किया, कमाल के स्पिनर जैसे एम गजनाफर की बात की जाए, हांगकांग की टीम पे है, जो कि जिस पे थोड़ा सा कम लोगों को फोकस रहता है और वो बेहतर कर जाता, सेम उसी प्रकार के के मियप्पन है। तो दोनों टीमों का हमने लास्ट मैच का स्कोर कार्ड देखा, बाकी का स्कोर कार्ड आप देख सकते हो क्योंकि बाकी का स्कोर कार्ड हमारे माइंड पे है, करियर रिकॉर्ड। तो चलिए कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। तो दोस्तों इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। फिलहाल अभी जो अपडेट चल रहा है फ्री में टी शर्ट कैसे ले, बहुत सारे लोगों ने ले लिया, आप भी ले सकते हो। टेलीग्राम पे वो वीडियो पिन किया होगा उनकी सहायता से। इनके अलावे भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए, जो मैं एक टीम ऑलरेडी यहाँ पर बना के रखा वो किस बेसिस पे बनाया हूँ, क्या जीएल के लिए आप बेहतर कर सकते हो, थोड़ा सा फोकस करना चाहिए।
तो दोस्तों नो डाउट सबसे बढ़िया विकेट कीपर भी अरविंद है, इनके अलावे जेड अली भी है, लेकिन जीएल पे ट्राई करना। भी अरविंद यहाँ पर सेफ और सटीक है, तीन नंबर पे आएंगे। सी सूरी, इनसे पहले इनका करियर थोड़ा सा फॉर्म, करियर फॉर्म खराब चल रहा था, लेकिन एक अच्छा प्लेयर है। के शाह लास्ट मैच में इनको बल्लेबाजी ही ज़्यादा नहीं मिला तो क्या खेलेंगे, लेकिन पार्ट टाइम गेंदबाजी करता है, कमाल के ये प्लेयर है। बी हयात, इनसे पहले इनका ज़्यादा खास रिकॉर्ड था नहीं, लास्ट मैच में जिस तरह से इन्होंने फिफ्टी जड़े तो एक बढ़िया प्लेयर हो गया। बी हयात को पिक कर सकते हो। इनके अलावा निजाकत खान, निजाकत खान अपनी टीम के कैप्टन है, कमाल के प्लेयर है। इनसे पहले वाले मैच में इनका सिलेक्शन कम था, हम लोगों ने पिक किया, छिहत्तर पॉइंट दिए, काफ़ी बढ़िया। फिर से इनका सिलेक्शन कम है क्योंकि और भी बड़े प्लेयर है, लेकिन निजाकत खान एक बढ़िया प्लेयर है। डब्लू मोहम्मद, इनके अलावा एस अली एक गेंदबाज है, इस पर थोड़ा सा फोकस करना। तो जीएल के लिए क्यों बेहतर होगा देखो अभी बताता हूँ। एक खान वाई मुर्ताजा, वाई मुर्ताजा कैप्टन भास के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। बी हामिद कैप्टन भास के लिए ये भी बेस्ट ऑप्शन है। इनके अलावा एच आर सात से एक ही ओवर कराया गया, हो सकता है इस बार ज़्यादा ओवर इनसे कराया जाए। जेड फारिद जीएल के लिए ट्रम्प कार्ड है क्योंकि ये हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। हालांकि अभी तक ये बल्ले से कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन ये गेंदबाजी के साथ साथ बल्ले से भी योगदान दे सकते हैं। ई खान सबसे क्वालिटी स्पिनर देखा जाए तो ई खान है, ये डेथ ओवर भी डालने के लिए आ जाते हैं, आपको पता होगा नाइट मैच में पावर प्ले में डालने के लिए आ जाता है और विकेटें ले जाते हैं। जुनैद सिद्दीकी काफ़ी बढ़िया फास्ट गेंदबाजी करते हैं, पावर प्ले में डेथ ओवर में भी ये करेंगे। इनके अलावा जेट खान खेलता है तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, डेथ स्पेशलिस्ट है और इनका रिकॉर्ड देखो काफ़ी शानदार है। ये गजानफर को यहाँ पर पिक किया, केमी अपन दोनों स्पिनर है, काफ़ी बढ़िया है, लेकिन देखो यहाँ पर एक स्पिनर फ्लोप जा सकता है। मुझे जहाँ तक लगता है एम गजानफर यहाँ पर फ्लोप जा सकता है, तो इनके जगह आप क्या कर सकते हो देखो एक ऑप्शन यहाँ पर बचता है एच आर सात का, ले सकते हो, रिस्की चॉइस है। इनके अलावा जेट फारिद भी रिस्की चॉइस है। अब सेफ और सटीक चॉइस में यहाँ पर निजाकत खान एक बढ़िया चॉइस है, बिहायत दूसरा बढ़िया चॉइस है। पहला तो निजाकत खान ही होना चाहिए। तो यहाँ पर एक एक प्लेयर आपको लेना है। और कैप्टन वाइस की बात की जाए तो देखो कैप्टन यहाँ पर आपको वाई मुर्तजा को ही देना चाहिए, काफ़ी बढ़िया ऑप्शन भी है। और बी हामिद को वाइस देना चाहिए। क्यों बी हामिद को वाइस देना चाहिए? बी हामिद भी बढ़िया है, लेकिन बी हामिद बहुत नीचे आते हैं बल्लेबाजी करने के लिए, और वाई मुर्तजा जो स्पिन गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी ऊपर भी आ जाते हैं, ओपन आए थे और लास्ट के दो मैच में ओपन आ रहे हैं तो ओपन आना ही चाहिए। ऐसा लग रहा था कि ये खान आएंगे क्योंकि इनसे पूरा करियर देखोगे तो सारा टाइम हांगकांग की तरफ से निजाकत खान और एजाज खान दोनों भाई ओपन आते थे, लेकिन अब एजाज खान को काफ़ी नीचे कर दिया गया है, वाई मुर्तजा से ओपन कराया जा रहा है। तो फिलहाल के लिए हमारा ये टीम है, इस पर हम विचार कर सकते हैं। किस पे? एम गजानफर जो है यहाँ पर, इनके ऊपर, इनके ऊपर ऑप्शन ये बचता है, पहला तो यहाँ पर निजाकत खान, दूसरा बी हयात। अब यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में देखा जाए तो यहाँ पर एच आर साद, इनके अलावे जेट फारिद।
लेकिन अगर यदि रोहन मुस्ताफा कुछ नया प्लेयर खेलेगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो फिलहाल के लिए आपको ये टीम सेव करके रख लेना है। जीएल पे ज़्यादा आपको फोकस करना है, जीएल आने के चांस काफ़ी अधिक रहते हैं ऐसे मुकाबले पे, और एसएल के लिए मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। सीधा मिलता हूं इस मैच के अपडेट के साथ अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे।